गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BESC 132 के प्रीवियस ईयर के Question Paper को देखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको मैं Question Paper दिखाऊंगा, ठीक है। और इसमें दो साल के, जून 2022 और दिसंबर 2021, दो साल के प्रीवियस ईयर Question Paper को दिखाऊंगा, ठीक है। और आने वाला जो आपका एग्ज़ाम है ना, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, चाहे आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, एक कॉपी निकाल लीजिए और इन सभी क्वेश्चनों को आप अपनी कॉपी पर लिख लो, क्योंकि आने वाले एग्ज़ाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसमें से क्वेश्चन आपके रिपीट भी हो सकते हैं और आपका पैटर्न सेम इसी प्रकार से आने वाला है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिएगा क्या है, जून 2022 का ये Question Paper है, BESC 132 शिक्षा का स्वरूप एवं प्रबंधन, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो 100 मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है, 100 नंबर का पेपर होगा। 35 यानी 35 नंबर वाला बच्चा इसमें पास रहेगा। पहले हिंदी में दिखा रहा हूँ, फिर मैं आपको इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिखा दूंगा, ठीक है। और आपकी जो एग्ज़ाम की टाइमिंग है वो 3 आवर्स है, यानी 3 घंटे का आपका पेपर रहेगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा नोट्स में क्या दिया गया है, कुल 5 प्रश्न के उत्तर देने, यानी आपको क्या टोटल इसमें 8 क्वेश्चन है, 8 क्वेश्चन में से आपको 5 क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। इसमें 2 खंड दिए गए हैं और हर खंड में से दो दो क्वेश्चन करने हैं, टोटल 5 करना है, एक में से 2 और एक में से 3 आप कर सकते हैं, ठीक है। वर्ड लिमिट जो रहेगी वो कितनी है, 500 वर्ड है, ठीक है, 20 क्वेश्चनों के लिए। 10 नंबर वाले जो क्वेश्चन है उसके लिए 250 शब्द यहाँ पर लिखे गए हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चनों को सारे क्वेश्चन लिख लो, ठीक है। भाग ए में देखिए, पहला हमारा क्वेश्चन क्या देखिएगा, भारत में शिक्षा को मौलिक अधिकार कब बनाया गया था, इसमें प्रदत्त विविध संवैधानिक प्रावधानों का वर्णन कीजिए। 20 नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा देखिएगा, कार्यक्रम योजना 1992 प्रोग्राम ऑफ एक्स 1992 की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसकी संस्तुतियाँ की परिचर्चा कीजिए, यानी इसमें क्या-क्या दिया गया है और क्या-क्या इसमें बताया गया उसको आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन। तीसरा जो हमारा क्वेश्चन क्या है देखिएगा, भारत में प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण को सुनिश्चित करने में राज्य स्तर पर नियामक निकायों, निकायों की भूमिका की परिचर्चा कीजिए। 20 नंबर का क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन लिख लो भाई, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, इनमें 2 पर आपको टिप्पणी लिखनी है। पहला हमारा क्या है, राष्ट्रीय कौशल योग्यता ढांचा यानी नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क का उद्देश्य क्या है, इसके उद्देश्य आपको बताना है, ये दस नंबर का रहेगा, ठीक है। चौथा क्वेश्चन अगर आप लिख रहे हैं ना तो आपको का और खा दोनों लिखना पड़ेगा। इसका खा वाला क्या है यहाँ पर देखिएगा, सॉरी चार है तो चार में से दो लिखना है, ठीक है। समेकित बाल विकास सेवाओं की मुख्य विशेषताएं, गा क्या है देखिएगा, समग्र शिक्षा की अवधारणा, घा क्या है त्रिभाषा फार्मूला। यानी इन चारों में से चौथे क्वेश्चन में का खा गा घा, इसमें से चार में से आपको दो लिखना पड़ेगा। बट आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको चारों प्रिपरेशन करके जाना है, ठीक है। देखिएगा हमारा नेक्स्ट है बा, पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, भारत में चिकित्सा शिक्षा के महत्व की व्याख्या कीजिए। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एन एम सी की भूमिकाओं और उत्तरदायित्व की पर चर्चा कीजिए, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन को लिख लेना। छठा हमारा क्वेश्चन क्या देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया है, भारत में उच्च शिक्षा में निजीकरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। शिक्षा के निजीकरण से संबंधित कुछ सरोकारों की परिचर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा क्या है, ऑनलाइन शिक्षा पर फोकस करना क्यों महत्वपूर्ण है, ठीक है। भारत में ऑनलाइन शिक्षा के लिए विविध नियामक प्रावधान की परिचर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है, ये भी सातवां नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, देखिए क्वेश्चन नंबर एट में भी आपको दो पट आपको टिप्पणी करनी यानी शॉर्ट नोट लिखना है, दस दस नंबर का रहेगा, यानी का खा गा घा में से दो पर लिखना है। का क्या है, शिक्षा के माध्यम कार्य निर्धारण के लिए आई सी टी उपकरण क्या है बताना है, ठीक है। खा हमारा क्या रहेगा देखिएगा, संस्थानिक उत्तरदायित्व के प्रकार। गा क्या है, शिक्षा के लिए वैश्वीकरण के लाभ बताना है। और घा आपका क्या रहेगा, बृहद मुक्त ऑनलाइन पाठ्यक्रम मैसवी ओपन ऑनलाइन कोर्सेज आपको लिखना है। तो टोटल ये आठ क्वेश्चन थे जो हिंदी मीडियम में मैंने आपको दिखाया है। एक Question Paper और भी मैं आपको दिखाऊंगा दिसंबर दो हज़ार इक्कीस वाला। पहले यही क्वेश्चन मैं आपको इंग्लिश मीडियम में दिखा देता हूं, फिर मैं आपको दिसंबर दो हज़ार इक्कीस वाला Question Paper दिखाऊंगा। तो अभी आप वीडियो के साथ बने रहिएगा, अभी और भी मैं आपको क्वेश्चन हिंदी मीडियम में और भी एक साल के दिखाऊंगा। तो पहले इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन दिखा देता हूं, फिर मैं आपको हिंदी मीडियम में दूसरे साल का Question Paper दिखाऊंगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिएगा क्या है, BESC 132, ठीक है। और आपका जो पेपर है देखिए एजुकेशन का सब्जेक्ट है, जून twenty two, twenty twenty two का Question Paper है, आप देख सकते हैं BESC 132, hundred marks का आपका एग्जाम होगा, थ्री आवर्स की क्या रहेगी आपकी एग्जाम टाइमिंग रहेगी, ठीक है। और यहाँ पर आपको नोट में क्या दिया गया है, टोटल एट क्वेश्चन है, आपको फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। टोटल इसमें दो सेक्शन दिए गए हैं, ट्वेंटी मार्क्स के लिए फाइव हंड्रेड वर्ड, टेन मार्क्स के लिए दो टू फिफ्टी वर्ड में आपको लिखना है, टू हंड्रेड फिफ्टी वर्ड में आपको लिखना है, ठीक है। तो सेक्शन क्वेश्चन देखिएगा, सेक्शन वन में से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये भी ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, सभी क्वेश्चनों को नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या शॉर्ट नोट लिखना है एनी टू पर, टेन टेन मार्क्स का रहेगा, ठीक है। ए नोट डाउन कर लीजिए, बी नोट डाउन कर लीजिएगा, टेन टेन मार्क्स के हैं, ठीक है। फिर सी और डी को नोट डाउन कर लीजिएगा। इन ए बी सी डी में से ओनली टू पर आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन बी। सेक्शन बी में देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा है question number six. Question number six twenty marks का है, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है question number seven. Question number seven भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा जो लास्ट क्वेश्चन रहेगा, यहाँ पर देखिएगा, आपको शॉर्ट नोट लिखना है, टू पर लिखना है, ठीक है। टेन टेन मार्क्स का रहेगा। ए है, नोट डाउन कर लीजिएगा। उसके बाद आपका बी है, सी है और डी है। ए बी सी डी में से आपको ओनली क्या करना है, टू पर आपको लिखना है। तो मैंने आपको जून ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी टू के Question Paper में आपको दिखा दिए हैं। अब चलिए मैं आपको दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन के Question Paper को दिखा देता हूं, जो भी वो भी Question Paper आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए उसको भी देख लेते हैं। आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का Question Paper है, देख सकते हैं BESC 132, ठीक है, वही Question Paper है। इसके सारे क्वेश्चन लिख लो, ठीक है। BESC 132 शिक्षा का स्वरूप एवं प्रबंधन, सौ नंबर का पेपर होगा आपका, ठीक है। सौ में से पैंतीस नंबर वाला पास है, तीन घंटे का आपका ये पेपर रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा आपको टोटल फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, टोटल आठ में आठ क्वेश्चन है, आठ में से आपको पाँच लिखना है। सभी प्रश्नों के अंक समान, यानी सभी बीस बीस नंबर के क्वेश्चन हैं और बीस नंबर वालों के लिए आपको पाँच सौ शब्द में लिखना है और दस नंबर क्वेश्चन के लिए दो सौ पचास शब्द आपको लिखने हैं। नोट जरूर पढ़ लिया करो, ठीक है। अब अपनी पेन और पेपर निकाल लीजिए और क्वेश्चन लिख लो, ठीक है। खंड का में पहले हमारा क्वेश्चन क्या है, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ की मुख्य संतुतियों का विश्लेषण कीजिए और उनके क्रियान्वयन पर विचार कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन लिख लो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या देखिएगा, टेन प्लस टू स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण बी टी ई अनिवार्य क्यों है, भारत में बी ई टी के कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं की परिचर्चा करो। बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन क्या है, विश्वविद्यालय में विविध प्रकार के निकाय नि-, निर्णयन निकाय कौन से हैं, विद्या शिक्ष-, शैक्षिक परिषद एवं वित्त समिति की भूमिकाओं एवं उत्तरदायित्व का सविस्तार से परिचर्चा करो। बीस नंबर का क्वेश्चन है, लिख लो, ठीक है, सारे क्वेश्चन। हमारा चौथा क्वेश्चन जो रहेगा देखिएगा, इसमें क्या करना आपको, दो पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। का क्या है, शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीयकरण के लिए नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस एन ई पी दो हज़ार बीस की संतुतियाँ क्या बताई गई हैं।
खा हमारा क्या देखा, शिक्षा के लिए स्थानांतरणी विकास लक्ष्य क्या है। गा क्या है, विद्यालय में वित्तीय प्रबंधन के लिए आईटीसी के प्रयोग। घा क्या है, शिक्षा स्वायत्तता को प्रभावित करने वाले कारक, यानी का खा गा घा में से आपको दो लिखना पड़ेगा, दस दस नंबर का रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिएगा, खंड खा है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन क्या है, विद्यालय प्रबंधन के किन्हीं चार उपकरणों की विशेषताओं को विशेषताओं को लाभ से सविस्तार पूर्वक परिचर्चा करो, बीस नंबर का क्वेश्चन है। छठा हमारा क्वेश्चन देखिएगा, मुक्त और दूरस्थ अधिगम यानी ओडीएल में एक पद्धति के स्वरूप में विविध उपपद्धतियां कौन सी हैं। ओडीएल पद्धति में विविध उपपद्धतियों की भूमिका की उदाहरण सहित परिचर्चा कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा देखिएगा क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत में विद्यालयी शिक्षा के सार्वभौमिकीकरण को सुनिश्चित करने में सर्व शिक्षा अभियान एसएसए के योगदान का समीक्षात्मक विश्लेषण करो, बीस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट में देखिएगा क्या है, इसमें आपको ओनली दो पर लिखना है, ठीक है। तो दो पर कौन कौन से हैं देखिएगा, का क्या है, शिक्षा से संबंधित राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। खा क्या है, एनईपी उन्नीस सौ छियासी की राष्ट्रीय शिक्षा पद्धति क्या है। गा क्या है, विद्यालय शिक्षा से संबंधित एनईपी 2020 की संस्तुतियाँ। और घा क्या रहेगा, प्रतिफल आधारित शिक्षा क्या होती है, ये आपको बताना रहेगा। ये Question Paper जो मैंने आपको दिखाया दिसंबर 2021 का, ये हिंदी मीडियम में दिखाया है। चलिए मैं आपको इंग्लिश मीडियम में भी क्वेश्चंस दिखा देता हूँ, ठीक है। BESC 132 दिसंबर 2021 यानी दिसंबर 2021 का Question Paper है। आप देख सकते हैं BESC 132 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, ठीक है। थ्री आवर्स की आपकी टाइमिंग रहेगी, ठीक है। यहाँ पर नोट्स में क्या दिया गया है, टोटल फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, एट क्वेश्चन हैं, एट में से फाइव करना है, ठीक है। एवरी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स है, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं, ठीक है। सेक्शन वन और सेक्शन टू में से आ, और आपको क्या करना है, टू टू मार्क्स अटेम्प्ट करने हैं। और ट्वेंटी मार्क्स के लिए फाइव हंड्रेड वर्ड है, टेन मार्क्स के लिए टू फिफ्टी वर्ड है, ठीक है। आप क्वेश्चन को नोट डाउन कीजिएगा, सेक्शन वन में है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ट्वेंटी मार्क्स का है, नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा है, सेकंड दूसरा क्वेश्चन है, ट्वेंटी मार्क्स का, नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी ट्वेंटी मार्क्स का है, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या है, आपको शॉर्ट नोट लिखना है, टू पर लिखना है, टेन टेन मार्क्स रहेगा। ए नोट डाउन कर लीजिएगा, बी नोट डाउन कर लीजिएगा, सी नोट डाउन कर लीजिएगा और डी आपका है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। ए बी सी डी में से आपको ओनली टू पर आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा, बट एग्जाम की प्रिपरेशन के टाइम पर आपको ए बी सी डी की प्रिपरेशन करके जाना है, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं सेक्शन बी।
ठीक है। तो सेक्शन बी में देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव ट्वेंटी मार्क्स का है, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ओडीएल से रिलेटेड है, ट्वेंटी मार्क्स का, इसको आपको बताना है क्वेश्चन नंबर सिक्स। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। और हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है, आपको शॉर्ट नोट लिखना ओनली टू पर, टेन टेन मार्क्स का रहेगा। ए बी सी डी, इन चारों को ए बी सी डी को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इनमें से आपको टू पर लिखना है, ठीक है। N E P nineteen eighty six, N E P twenty twenty, ये सारे जो है आपको जो स्टेट पॉलिसी क्या है आपको बतानी है, ठीक है। आउटकम बेस्ड एजुकेशन क्या है, ये सारी चीज़ों को नोट डाउन कर लीजिएगा और एग्जाम में आप ऐसे ही प्रकार से लिखिएगा। Question Paper आप इसी प्रकार से आएगा। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है एजुकेशन, ठीक है, इससे रिलेटेड आपको वीडियो हमारे चैनल पर मिलता रहेगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।